हेलो दोस्तों, मैं पूजा, मेरे चैनल Pooja Home Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ पत्ता गोभी की कचरी, जो कि इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है ना कि आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो वीडियो को फुल वॉच करें बिना स्किप किए, और वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और subscribe करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो आज हम बनाएँगे बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार। इसकी आवाज़ सुनिए, आवाज़ सुन के ही लग रहा है कि कितनी ज़्यादा मज़ेदार और क्रिस्पी ये नाश्ता बन करके तैयार हुई है पत्ता गोभी की कचरी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बन करके तैयार हो जाएगी। बहुत ही ईजी तरीका है और फटाफट आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। सुबह हो या शाम हो, कभी भी आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हम लेते हैं चॉपर और चॉपर पे हम रखते हैं पत्ता गोभी। यहाँ पे हमने कैबेज को रख दिया है और इसको हम काट लेते हैं। तो सबसे पहले इसका ऊपर का जो पत्ता है ना, उसको हमें हटा देना है। देखिए बहुत ही ग्रीन ग्रीन है और देखने में थोड़ा थोड़ा इस पर इसको हम काट करके इस तरीके से निकाल देंगे, पत्ते को हटा देते हैं छील करके। यहाँ पे जो अंदर का पत्ता होता है ना, बहुत ही ज़्यादा वाइट होता है, उसी को हमें लेना है। तो एक ग्रीन वाला पत्ता हमें हटा देते हैं, ये बहुत ज़्यादा ही थोड़ा बेकार बेकार दिख रहा है। और इसे हटाने के बाद अब इसे हम काट लेते हैं। यहाँ पे हम लेते हैं अब चक्कू और बीच में से इसे काट करके आधा कर लेते हैं, क्योंकि इतना बड़ा है ना तो थोड़ा ज़्यादा ही हो जाएगा, तो हमें थोड़ा ही बनाना है। तो यहाँ पे मैं आधा काट लेती हूँ और आधा काट करके मैं अलग रख देती हूँ। अब आधा काटने के बाद इस तरीके से हमें इसके पतले पतले स्लाइस करने हैं। यहाँ पे देखिए इतनी पतली पतले स्लाइस में हल्के हल्के हाथ से आप करिए, हाथ कटे ना। और इस तरीके से करने के बाद बीच में से भी एक बार हम स्लाइस कर देते हैं, इसको बिल्कुल बारीक काटना है। आप इसे चॉपिंग बोर्ड पे या चॉपर में डाल करके काट सकते हैं। तो यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड पे इस तरीके से हमने रख करके इसको छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। तो पत्ता गोभी बहुत ही ईजिली कट जाता है, तो इसलिए इसको इस तरीके से पहले आप काट लीजिए। और जो नीचे का डंठल है ना, यहाँ पे देखिए बहुत ही हार्ड पार्ट है, इसे हमें फेंक देना है, इसका यूज नहीं करना है, क्योंकि ये जो ये कचरी बनेगी ना बहुत ही इसका टेस्ट ख़राब कर देगा, कच्चा कच्चा दिखेगा ना तो अच्छा नहीं लगेगा। अब यहाँ पे जब पत्ता गोभी कट गई है ना, तो यहाँ पे जो हार्ड वाला पार्ट था ना, उसको एक बार और भी हम बारीक कर देते हैं। फिर चाकू से इस तरीके से इसको हम इसी चॉपर पे रख करके काट लेते हैं, बिल्कुल बारीक हो जाए। यहाँ पे देखिए इस तरीके से करने के बाद अब यहाँ पे जो है कैबेज कट करके तैयार हो गया है। तो इसको हम एक दूसरी थाली में पलट लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक थाली हम लेते हैं, उसके ऊपर इसको हम डाल देते हैं। और इसे डालने के बाद बस प्याज वगैरह हम पहले से काट करके रखे हैं। तो यहाँ पे लेते हैं बड़ा सा बर्तन, कोई भी लीजिए। यहाँ पे बड़ी सी कटोरी हम ले रहे हैं, इसमें हम डालते हैं प्याज। यहाँ पे इतने बड़े बड़े हमने प्याज को काट लिया था, प्याज को हम डालते हैं और थोड़े बारीक प्याज को हमने काट करके रखा था, उसको भी हम डाल देते हैं दोनों प्याज को। प्याज डालने के बाद यहाँ पे हम डालते हैं साबुत जीरा एक चौथाई चम्मच। यहाँ पे हाथों पे अजवाइन लेते हैं और अजवाइन को क्रश करके डालते हैं, इसका टेस्ट इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और अब इसमें हम थोड़ी सी कलौंजी भी डाल देते हैं, देखिए बहुत ज़्यादा नहीं, एक चौथाई चम्मच से थोड़ी सी कम ही है। और अब हम लेते हैं सौंफ और खड़ा धनिया, साबुत धनिया, उसको हमने दरदरा सा कूट लिया, उसको हम डाल देते हैं। इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है कचरी में। और अब हम लेते हैं मैसर या कोई भी चीज़ आप लीजिए, यहाँ पे हम ले रहे हैं मथनी और इसी से इसको हम इस तरीके से कूट देते हैं, मथ देते हैं। यहाँ पे इस तरीके से इसको हम कूट देंगे ना तो जो प्याज का मतलब जो टुकड़े हैं वो अच्छी तरीके से टूट जाएँगे। थोड़ी देर लगेगा लेकिन कूट जाता है। सभी चीज़ों को साथ में कूटेंगे, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा निकल करके आता है। तो यहाँ पे सभी चीज़ों को कूटने के बाद अब इसमें हमने पत्ता शिमला मिर्च काट करके रखा है, उसको हम डाल देते हैं। यहाँ पे आधा ही शिमला मिर्च हमने बारीक काट करके रखा था, उसको डालते हैं। अब इसके ऊपर से हम डालते हैं पत्ता गोभी। और पत्ता गोभी डालने के बाद यहाँ पे अभी इसमें हमें नमक डालना है। तो नमक डालते हैं ना पत्ता गोभी से पानी रिलीज़ होने लगेगा। तो पानी इसका फेंकने की ज़रूरत नहीं है, इसी पानी में हमें सभी चीज़ों को गूँथना है। तो नमक डालने के बाद इस तरीके से हम मिक्स कर देते हैं पूरे मसाले, प्याज और पत्ता गोभी में नमक को मिक्स करते हैं। नमक मिक्स करते ही ना इसका मॉइस्चर निकलने लगता है। और मिक्स करने के बाद अब हमने आलू को अच्छी तरीके से धुल करके, छील करके इसको हमने ग्रेट कर लिया है। और ग्रेट आलू को पानी में हमने रखा था। अब इसमें से पानी में से इसको हम निकाल करके अच्छी तरीके से जितना भी पानी उसको निचोड़ लेते हैं और इसको हम डालते हैं पत्ता गोभी में। फिर इसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हम डालते हैं हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, यहाँ पे हम डालते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला। इतने मसाले को डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। यहाँ पे देखिए, लेते हैं हम चावल का आटा। एक कप हमने लिया है, पहले हम आधा डालते हैं और आधा डालने के बाद इसको पूरे सब्ज़ी में हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे मसाले सब्ज़ी में जितना भी मॉइस्चर निकला है ना पत्ता गोभी में से, उसी में इसको हमें अच्छी तरीके से गूँथ लेना है। जो बचा हुआ आटा था उसको भी हम डाल देते हैं। और सभी चीज़ों को बस अगर कम बेसी लगे तो आप बाद में भी चावल का आटा थोड़ा सा डाल सकते हैं। यहाँ पे हम एक हरी मिर्च को बारीक काट करके रखे थे, उसको डाल देते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मैश कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे एक बूंद भी पानी का यूज़ हमने नहीं किया है। यहाँ पे डो जो है अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब हम इसको रखते हैं, गैस पे चढ़ाते हैं एक पैन, उसमें हम डाल देते हैं ऑयल और तेल को हम गर्म होने देते हैं। तब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक हम इसकी हम कचरी बना लेते हैं टिक्की टाइप की। यहाँ पे इसका हम इतना सा बैटर उठाते हैं हाथ पे और मीडियम साइज़ का, इसे हाथ पे ले करके गोल गोल करते हैं और गोल गोल करने के बाद इसे इस तरीके से हम दाब देंगे और इसको चारों साइड से हम चिकना कर देते हैं, बिल्कुल गोल आकार का चिकना करेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये चिकना हो गया है और चिकना करने के बाद इसको हम रखते हैं दूसरी प्लेट में। इसी तरीके से हम जितनी भी हमने ली है ना सभी की टिक्कियाँ हम बना करके पहले तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पे सभी टिक्कियाँ जो बन करके एक साथ में तैयार हो गई हैं। अब जो तेल है वो भी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है, तो गर्म तेल में एक एक करके हम इस कचरी को डाल देते हैं। यहाँ पे देखिए इसको डीप फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, डीप फ्राई ही करना है। तो यहाँ पे थोड़ा ही हमने तेल डाला था और इसे जब एक साइड से ये पलट जाएगा, सिक जाएगा, तो इसे हमें दूसरी साइड पलट देना है। तो इस साइड सेकने में कम से कम चार से पाँच मिनट लगते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पर देखिए इसका इतना।